हेलो एवरीवन, राहुल मिश्रा नाम है हमारा और RBI Kehta Hai वाली सीरीज को हम लोग और आगे कंटिन्यू कर रहे हैं और एक और सर्कुलर आरबीआई का आज हम लोग डिस्कस करेंगे आज की इस क्लास में, ठीक है। स्क्रीन पे आप लोगों के सर्कुलर का एक सिनॉप्सिस कह सकते हैं वो है, एक बार वीडियो पॉज करिए और इसको पढ़िए, खुद से एक बार पढ़िए, बाकी चीज़ें मैं क्लेरिफाई करूंगा, बाकी चीज़ें मैं आप लोगों को बताऊंगा, ध्यान से सुनने की आप लोग कोशिश करिएगा, ठीक है। सबसे पहली चीज़ तो ये देखो, जो पंद्रह जनवरी का ये सर्कुलर है आया हुआ है, ये सर्कुलर जो है वो सभी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स और सभी सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए है, ये चीज़ ध्यान रखना। सर्कुलर है किसके लिए, तो ये सर्कुलर किसके लिए ये भी सुन लो, ठीक है ना। ये जो सर्कुलर आया हुआ है ये है गाइडलाइन है एक, बेसिकली पूरी तरीके से गाइडलाइन आई है आरबीआई के द्वारा, और ये गाइडलाइन है appointment and reappointment of statutory auditors of state cooperative banks and central cooperative banks, यानी कि स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स के जो भी स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स होते हैं उनके अपॉइंटमेंट और रीअपॉइंटमेंट के लिए पूरी की पूरी प्रॉपर गाइडलाइन ये आई हुई है। यहाँ पर हम लोग ये सारी चीज़ें डिस्कस करने जा रहे हैं। बहुत ही मज़ेदार क्लास रहने वाली है, बहुत ही बेहतरीन क्लास रहने वाली है। काफ़ी सारी चीज़ें आप लोगों को यहाँ पे नया सीखने को मिलेगा, काफ़ी सारी चीज़ें नई आप लोगों को यहाँ पे पता चलेंगी। टू दी पॉइंट हम लोग सारी चीज़ों को डिस्कस करेंगे, बहुत ज़्यादा डीप में जाएंगे, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जो चीज़ें जरूरी हैं वो सब कुछ यहाँ पे डिस्कस करेंगे, ठीक है ना। इसी तरीके से हम लोग चीज़ें करते हैं। किसी भी सर्कुलर में जो भी एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा जरूरी चीज़ें होती हैं वही हम लोग उठा के लाते हैं और वो सारी चीज़ें डिस्कस करते हैं। तो ये बहुत ही बेहतरीन सर्कुलर आप लोगों के लिए रहने वाला है, ठीक है। पंद्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस का ये सर्कुलर आया हुआ है, थोड़ा सा पीछे चल रहा हूँ मैं, लेकिन मैं पूरा कराऊंगा, बहुत जल्दी हो जाएगा, कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। देखो सबसे पहली चीज़ तो ये चीज़ ध्यान रखो कि पंद्रह जनवरी दो हज़ार चौबीस, दो हज़ार चौबीस में ये सर्कुलर आया है और ये सर्कुलर जो है वो सभी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स और सभी सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए है ये, ठीक है। एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस से ये सर्कुलर प्रभावी हो जाएगा। इसमें ये भी दिया गया है, इसमें ये भी दिया गया है कि these guidelines cell, ये देखो ना, ये पूरा जो भी लिखा गया है ना, एक बार वीडियो पॉज करके पहले जो भी चीज़ें लिखेंगे एक बार आप पढ़ लो। जो कुछ भी यहाँ पे ये सब कुछ लिखा गया है, ये पूरी की पूरी राम कहानी, इसको हम आम आसान बोलचाल की भाषा में आपको मैं समझाने का प्रयास करता हूँ। तो जब भी कोई स्लाइड आप लोगों के सामने आए तो एक बार आ, वीडियो पॉज करके उस समय फटाफट एक बार सारी चीज़ें जो भी स्क्रीन पर रहती हैं पढ़ लिया करो, फिर उसके बाद में चीज़ें आप लोगों को समझ में आएंगी, ठीक है। तो ये जो सर्कुलर है एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस से प्रभावी हो जाएगा। इसके साथ साथ एक अप्रैल दो हज़ार चौबीस से शुरू होने वाले फिनेंशियल ईयर और उसके बाद शुरू होने वाले फिनेंशियल ईयर्स के लिए सभी स्टेट और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स जिसका भी, जिस भी फिनेंशियल ईयर में स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स को अपॉइंट करना होगा, करना चाहते हैं, उस फिनेंशियल ईयर्स के इकतीस जुलाई से पहले आरबीआई की प्रायर अप्रूवल के लिए एप्लीकेशन आरबीआई को सबमिट करना होगा, ये इसमें कहा गया है, ठीक है ना। ये सब चीज़ें थोड़ा सा भी कम समझ में आएंगी, आगे जैसे चीज़ें मैं और क्लास में आगे बढ़ता जाऊंगा सब कुछ आपको समझ में आएगा। These guidelines shall come effect come effect into of from the first of April 2024। एक अप्रैल 2024 से ये गाइडलाइन प्रभावी हो जाएगी। Accordingly all the accounting periods commencing on or after 1st of April, all the state cooperative banks and central cooperative banks shall submit application for prior approval of RBI before 31st of July. ये डेट याद रखना, 31st of July of the reference accounting year in the accordance with the guidelines, ठीक है। ये जो भी कहा गया है इसको समझ लो, इसको मैं एक बार फिर से बोल रहा हूँ, आप लोग इसको याद कर लो। इकतीस जुलाई की डेट याद रखना, इकतीस जुलाई की डेट याद रखना, यहाँ से क्वेश्चन बनेगा, ठीक है। फिर से सुनो, एक अप्रैल 2024 से ये सर्कुलर प्रभावी हो जाएगा और एक अप्रैल से शुरू होने वाले फाइनेंशियल ईयर और इसके बाद शुरू होने वाले सभी फाइनेंशियल ईयर्स के लिए सभी स्टेट और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स को जिस भी फाइनेंशियल ईयर में स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स को अपॉइंट करना होगा उस फाइनेंशियल ईयर के 31 जुलाई से पहले आरबीआई को प्रायर अप्रूवल के लिए एप्लीकेशन सबमिट करना होगा। ये गाइडलाइंस किसके लिए है? ये गाइडलाइंस है appointment and reappointment of the statutory auditors of state cooperative bank and central cooperative bank, ठीक है ना। तो जिस भी फाइनेंशियल ईयर में किसी भी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक को या फिर सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक को स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स का अपॉइंटमेंट करना है, उस फाइनेंशियल ईयर के 31 जुलाई से पहले आरबीआई को प्रायर अप्रूवल के लिए देना होगा, ठीक है। ये चीज इसमें कही गई है, तो ये चीज आप लोगों को समझ में आ गई होगी, ठीक है ना। यहाँ पर बात हो रही है स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स की और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स की, ठीक है। स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स में स्टेट्यूटरी ऑडिटर्स के अपॉइंटमेंट और रीअपॉइंटमेंट से संबंधित आरबीआई का ये सर्कुलर है। इसमें हम लोग ये सारी चीज़ें पढ़ेंगे। क्लासेस में फिर से बता रहा हूँ, अभी थोड़ा सा लंबी चलेगी, थोड़ा सा लंबी हो रह सकती है क्लासेस, तो ध्यान से आप लोग सुनना आप लोग, ठीक है ना। यहाँ पर बात हो रही है स्टेट्यूटरी ऑडिटर्स की, यहाँ पर बात हो रही है स्टेट्यूटरी ऑडिटर्स की। आगे की पूरी क्लास में हम लोग इसको ऐसे बोलेंगे तो आप लोग समझना कि मैं स्टेट्यूटरी ऑडिटर्स की ही बात कर रहा हूँ। तो सबसे पहले ये जान लो कि ये जो स्टेट्यूटरी ऑडिटर्स होते हैं आ, ये कौन होते हैं, ठीक है ना। ये कौन होते हैं, क्या होता है, स्टे, स्टेट्यूटरी ऑडिट होता क्या है, ये चीज़ भी जानना जरूरी है ना भाई। अगर हम लोग स्टेट स्टेट्यूटरी ऑडिटर्स के अपॉइंटमेंट रीअपॉइंटमेंट की बात कर रहे हैं तो ये स्टेट्यूटरी ऑडिट होता क्या है, कौन लोग ये होते हैं, ये सब थोड़ा भी जानना जरूरी है। देखो, स्टेट्यूटरी ऑडिट जो होता है वो लीगली रिक्वायर्ड होता है किसी भी कंपनी या फिर गवर्नमेंट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस के फाइनेंशियल स्टेटमेंट और रिकॉर्ड्स का रिव्यू करने के लिए। इस ऑडिट को करने के पीछे का जो मेन मोटो होता है, जो मुख्य उद्देश्य होता है, वो ये होता है कि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन या फिर कोई भी कंपनी या फिर कोई भी फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस अपने बैंक स्टेटमेंट का, अपने बुक कीपिंग रिकॉर्ड्स को, अपने फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस को सही तौर तरीके से कर रहे हैं कि नहीं, उनके बारे में फेयर एंड अप्रोप्रिएट जानकारी के लिए स्टेटूटरी ऑडिट्स कराया जाता है। और ये ऑडिट करने वाला व्यक्ति, जो ये ऑडिट करता है वो व्यक्ति या फिर जो फर्म ये ऑडिट करती है उसको स्टेटूटरी ऑडिटर्स कहते हैं हम लोग। इतना आप लोगों को अब समझ में आ गया होगा, ठीक है, इतनी चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी, ठीक है। अब स्क्रीन पर आपको दिख रहा है कि state cooperative bank, central cooperative bank, ये सब कुछ दिख रहा है ना। तो रूरल कोऑपरेटिव बैंक जिसके अंतर्गत स्टेट कोऑपरेटिव बैंक और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स आते हैं, इसके लिए बैंकिंग रेगुलेशन अमेंडमेंट एक्ट 2020 लाया गया था, जो कि 1 अप्रैल 2021 से प्रभावी हो गया था, ठीक है। ये स्क्रीन पर लिखा हुआ है, ये चीज़ें स्क्रीन पर आपको देखो यहाँ पे दिख भी रही हैं कि the banking regulation amendment act 2020 notified in the gazette of India on the September of twenty ninth twenty which has came come into force with effect from first of April 2024 for rural cooperative banks, यानी कि स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स, ठीक है ना। तो ये स्क्रीन पर ही लिखा गया है। इसमें देखो क्या कहा गया है, इसमें ये कहा गया है कि रूरल कोऑपरेटिव बैंक्स जिसके अंतर्गत रूरल कोऑपरेटिव बैंक्स के अंतर्गत स्टेट कोऑपरेटिव बैंक और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स आते हैं, ठीक है ना। इसमें यह भी बताया गया है कि रूरल कोऑपरेटिव बैंक जिसके अंतर्गत स्टेट कोऑपरेटिव बैंक और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स आते हैं, उसके लिए बैंकिंग रेगुलेशन अमेंडमेंट एक्ट 2020 लाया गया है। उसके लिए बैंकिंग रेगुलेशन अमेंडमेंट एक्ट 2020 लाया गया है और वो 1 अप्रैल 2021 से प्रभावी हो गया था, ये इसमें बताया गया है, ठीक है। यहाँ पर एक काम हम लोग करते हैं कि कोऑपरेटिव बैंक का थोड़ा सा स्ट्रक्चर हम लोग समझ लेते हैं, ज़्यादा डीप में नहीं जाऊँगा, थोड़ा सा मैं समझाता हूँ, क्योंकि यहाँ पे देखो ये दिया गया है ना कि रूरल कोऑपरेटिव बैंक जिसमें कि स्टेट कोऑपरेटिव बैंक आ रहे हैं और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक आ रहे हैं, तो थोड़ा सा कोऑपरेटिव बैंक का स्ट्रक्चर अगर हम लोग समझ लेंगे तो चीज़ें थोड़ा सा क्लियर और ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी, समझने में थोड़ा सा और ज़्यादा आसानी हो जाएगी, ठीक है ना। देखो ये होता है कोऑपरेटिव बैंक, ठीक है, ये होती हैं कोऑपरेटिव बैंक्स, ठीक है। ये जो कोऑपरेटिव बैंक्स होती हैं इसको मेनली हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं, इसको हम लोग दो पार्ट में डिवाइड कर देते हैं। ये होता है अर्बन कोऑपरेटिव बैंक जिसको हम लोग यूसीबीज बोलते हैं, इसी को हम लोग प्राइमरी कोऑपरेटिव बैंक भी बोलते हैं, और दूसरा होता है रूरल कोऑपरेटिव बैंक, ठीक है, रूरल कोऑपरेटिव बैंक्स, ठीक है। यूसीबीज को हम लोग छोड़ देंगे, रूरल कोऑपरेटिव बैंक पे ही आएंगे। तो रूरल कोऑपरेटिव बैंक जो होता है, एक तो होता है स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, ठीक है ना, स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, ठीक है, एक होता है स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, ठीक है, एक जो होता है इसमें वो होता है स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, दूसरा जो होता है वो होता है सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक, सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक। और तीसरा जो होता है primary agriculture credit societies, primary agriculture agricultural credit societies, ठीक है ना। पहला होता है स्टेट कोऑपरेटिव बैंक, ये स्टेट लेवल पर काम करता है। दूसरा होता है सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक, इसे डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक भी बोलते हैं, ये डिस्ट्रिक्ट लेवल पर काम करता है। तीसरा होता है primary agriculture credit agricultural credit societies, ठीक है ना। तो ये जो सर्कुलर आया हुआ है ये स्टेट कोऑपरेटिव बैंक और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक के लिए ही आया है। यहाँ पर इस सर्कुलर में, इस गाइडलाइंस में हम जो भी बात करेंगे वो स्टेट और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक के बात के बारे में बात करेंगे, ठीक है। अब वापस सर्कुलर पर हम लोग फिर से आते हैं। बैंकिंग रेगुलेशन अमेंडमेंट एक्ट जो कि 2020 में आया था, ठीक है ना, उसके बारे में हम लोगों ने पढ़ा था हम लोगों ने, ठीक है, जो कि 2001 अप्रैल 2021 से प्रभावी हो गया था। और 2021 को जब वो प्रभावी हो गया था तो उसके लागू होने के हिसाब से आरबीआई ने बीआर एक्ट 1949 के बीआर एक्ट 1949 के सेक्शन 30 के सबसेक्शन 1A के तहत प्राप्त शक्तियों का प्रयोग करते हुए ये गाइडलाइन जारी किया है, जो कि स्टेट और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स पर लागू होती हैं। और इस गाइडलाइन में ये कहा गया है कि स्टेट और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स को स्टेटुटरी ऑडिटर्स के अपॉइंटमेंट, रीअपॉइंटमेंट और रिमूवल के लिए आरबीआई से प्रायर अप्रूवल लेना होगा, ठीक है। कब लेना होगा, कब लेना होगा आरबीआई से प्रायर अप्रूवल? उस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर के 31 जुलाई तक, जो अभी आप लोगों से मैंने बोला था कि ये 31 जुलाई वाली लिमिट आप लोग याद कर लेना, ठीक है ना। ये 31 जुलाई वाली जो लिमिट आप लोगों से मैंने बोला था, ये ये वो चीज़ है। तो फिर से सुनो आप लोग, ये जो सर्कुलर लाया गया है, ये सर्कुलर है, इसमें क्या कहा गया है, जो भी चीज़ें बता रहा हूँ मुरारी बापू की कथा के तरीके से मत सुनना, बहुत डीप में जाएंगे और बहुत ही मजा आने वाली है आपको इस क्लास में। और क्वेश्चन यहाँ से भर भर के बनेगा, इतने सारे क्वेश्चन यहाँ से बन जाएंगे ना कि मतलब एग्जामिनर कहीं से कुछ भी यहाँ से क्वेश्चन बना सकता है। तो ध्यान से सुनो आप लोग। इस गाइडलाइन में ये कहा गया है कि स्टेट और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स, इन्हीं दोनों की बात हो रही है, स्टेट और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स को स्टेटुटरी ऑडिटर्स के अपॉइंटमेंट, रीअपॉइंटमेंट और रिमूवल के लिए आरबीआई से प्रायर अप्रूवल लेना होगा 31 जुलाई 2000 31 जुलाई तक उस पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर के, ठीक है ना। रीअपॉइंटमेंट के लिए एनुअल बेसिस पर प्रायर अप्रूवल लेना होगा। रीअपॉइंटमेंट भी जो होगा वो एनुअल बेसिस पर भी एनुअल बेसिस पर ही होगा, ठीक है ना। पूरी की पूरी क्लास में अभी देखो क्या है ना कि इस पूरी की पूरी क्लास में जब मैं स्टेटुटरी ऑडिटर्स बोलूंगा तो आप समझ जाना कि मैं ऐसे बोल रहा हूं ना। ऐसे अगर मैं बोलूंगा तो आप इसको समझना कि मैं स्टेटुटरी ऑडिटर्स की बात कर रहा हूं। और जब भी मैं बैंक का जिक्र करूंगा, जब भी मैं बैंक का जिक्र करूंगा तो आप समझना कि मैं स्टेट कोऑपरेटिव बैंक की बात कर रहा हूं और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक की बात कर रहा हूं। बार बार इतना लंबा नाम बोलने में ना थोड़ा सा प्रॉब्लम हो रही है, ठीक है ना। तो जब भी स्टेट, जब भी बैंक बोलूंगा आप लोग समझना कि स्टेट कोऑपरेटिव बैंक की बात हो रही है, सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक की हो रही है। ये चीज़ आप लोग मतलब काम चलाना इस लोग इन, इन सारी चीज़ों से, ठीक है ना।
क्योंकि इन सर्कुलर में इन्हीं दो बैंकों की बात हो रही है, तो ये चीज़ आप लोगों को मतलब ध्यान दीजिएगा, इस चीज़ को समझिएगा, ठीक है ना। देखो अमेंडमेंट एक्ट 1 अप्रैल 2021 से ही लागू हो गया था, अमेंडमेंट एक्ट 1 अप्रैल 2021 से ही लागू हो गया था, ठीक है। लेकिन आरबीआई ने अब जाके पूरी डिटेलिंग के साथ में इसकी गाइडलाइन जारी की हुई है, जिसमें एसए के जिसमें एसए के यानी कि स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स के अपॉइंटमेंट, रिमूवल और रीअपॉइंटमेंट पर आ, इनका सबका क्या प्रोसीजर होगा, इनका क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा, स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स के लिए उनका क्या टेन्योर होगा, स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स का परफॉर्मेंस रिव्यू मतलब होगा कि नहीं होगा, कैसे होगा, और एक ऑडिट फर्म कितने बैंकों का ऑडिट कर सकती हैं, ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई हैं। ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। काफ़ी डीप में मैं चीज़ें बताने जा रहा हूँ, ध्यान से सुनना स्टार्ट करो। अगली स्लाइड जब भी आपके सामने जो भी आएगी, अब यहाँ से इस पूरे का पूरे सर्कुलर का खेल जो है स्टार्ट हो रहा है, ठीक है ना। सबसे पहले चीज़ तो यहाँ पे हम लोग प्रोसीजर की बात करेंगे। सबसे पहले हम लोग यहाँ पे प्रोसीजर की बात करेंगे। यहाँ पर प्रोसीजर का जिक्र हो रहा है, ठीक है। प्रोसीजर लेने के लिए, प्रोसीजर का मतलब हो जाएगा कि अप्रूवल लेने के लिए क्या क्या प्रोसीजर है वो भी वहाँ पे बताया गया है, इसको हम लोग पढ़ते हैं, ठीक है ना। तो ये जो भी चीज़ें लिखी गई हैं एक बार वीडियो को आप लोग पॉज करो और यहाँ पे पढ़ लो। जो भी चीज़ें लिखी गई हैं इसको एक बार वीडियो पॉज करो, पढ़ लो। जो कुछ भी यहाँ पे लिखा गया है इसको मैं आसान बोलचाल की भाषा में आपको समझा रहा हूँ, ठीक है। नाबार्ड क्या करेगा, एनुअल बेसिस पर Institute of Chartered Accountant of India ICAI से ऑडिट फर्म की लिस्ट ऑब्टेन करेगा, ऑडिट फर्म की लिस्ट लेगा, यानी कि जो फर्म ऑडिट करते हैं उन सब की लिस्ट नाबार्ड एनुअल बेसिस पर Institute of Chartered Accountant India, Chartered Accountant of India से लेगा, ठीक है। ये इसमें बोला गया पहला पॉइंट है। और जो ऑडिट फर्म होगी वो ऑडिट फर्म जो है वो पार्टनरशिप फर्म हो सकती है, लिमिटेड लायबिलिटी पार्टनर फर्म हो सकती है, एलएलपीज हो सकती हैं, ठीक है। और नाबार्ड इस लिस्ट को लेने के बाद सर्कुलर में मेंशन स्टैट्यूटरी ऑडिटर्स के लिए जो भी प्रिस्क्राइब्ड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसको इस लिस्ट पे अप्लाई करेगा, और जो भी एलिजिबल ऑडिट फर्म आएगी उसकी एक all India state wise list तैयार करेगा। सुनते रहना, जो भी एलिजिबल ऑडिट फर्म आएंगी, जो भी एलिजिबल जो भी ऑडिट फर्म एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के अंतर्गत आएंगी, जो भी ऑडिट फर्म नाबार्ड के जो प्रिस्क्राइब्ड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसको फुलफिल करेंगी, उसका नाबार्ड एक all India state wise list तैयार करेगा और फिर से इस लिस्ट को बैंक को शेयर कर दिया जाएगा, ठीक है। स्टेटुचरी ऑडिटर्स के अपॉइंटमेंट, सिलेक्शन और रीअपॉइंटमेंट के लिए, ठीक है, ये पूरा का पूरा प्रोसीजर हो गया। और इसके बाद बैंक इस लिस्ट से ऑडिट फर्म को सेलेक्ट करेगी और बैंक अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर या फिर ऑडिट कमेटी ऑफ बोर्ड से अप्रूवल लेगी, ठीक है।
अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर या फिर audit committee of audit committee of the board इससे अप्रूवल लेगा और फिर आरबीआई से प्रायर अप्रूवल के लिए आरबीआई के डिपार्टमेंट ऑफ सुपरविजन को संबंधित फाइनेंशियल ईयर के 31 जुलाई से पहले, संबंधित फाइनेंशियल ईयर के 31 जुलाई से पहले सबमिट कर देगा। तो ये पूरा का पूरा प्रोसीजर रहा, ये पूरा का पूरा प्रोसीजर रहा कि नाबार्ड जो है वो सबसे पहले institute of chartered accountant of India से लिस्ट लेगा, फिर उस पर एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया का जो प्रिस्क्राइब्ड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है उसको अप्लाई करेगा, उसके बाद में जो भी ऑडिट फर्म उस क्राइटेरिया को फुलफिल करेंगे उनकी एक all India state wise list बनाएगा, फिर उसको बैंकों को दे देगा, फिर बैंक जो है उससे क्या है कि अपॉइंटमेंट और रीअपॉइंटमेंट का मतलब प्रोसेस करेंगी। उसके बाद में इकतीस जुलाई दो हज़ार इकतीस जुलाई से पहले प्रायर अप्रूवल के लिए जो भी बैंकें होंगी वो अपने बोर्ड ऑफ डायरेक्टर या फिर ऑडिट कमेटी ऑफ बोर्ड के अप्रूवल के साथ प्रायर अप्रूवल के लिए आरबीआई के डिपार्टमेंट ऑफ सुपरविजन में इकतीस जुलाई से पहले तक भेज देंगी। ये पूरा का पूरा प्रोसीजर रहा, ठीक है। तो ये पूरा का पूरा प्रोसीजर आप लोगों को समझ में आ गया होगा, ऐसी मैं उम्मीद कर रहा हूँ। जहाँ पे चीज़ें ना समझ में आए वीडियो पॉज कर देना, पीछे करके एक बार फिर से देख लेना, चीज़ें समझ में आ जाएंगी, ठीक है। तो ये बात हो गई प्रोसीजर की, ये पूरी की पूरी बात हो गई प्रोसीजर की, ठीक है ना। अब यहाँ पे जो हम लोग बात करेंगे, यहाँ पे हम लोग बात करेंगे स्टेट्यूटरी ऑडिटर्स के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, ठीक है ना। उनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है उसके बारे में हम लोग यहाँ पर बात करेंगे। ये पूरा का पूरा स्लाइड एक बार मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ और इसको एक बार वीडियो पॉज करके आप लोग पढ़ लीजिए, इसको एक बार वीडियो पॉज करके पढ़िए, फिर मैं जो भी चीज़ें हैं वो पूरा का पूरा बताऊंगा, आपको समझ में आएगा, ठीक है ना। एक बार वीडियो आप लोग पॉज करके पढ़िएगा। अभी जो हम लोग बात करेंगे स्टेट्यूटरी ऑडिटर्स के एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में हम लोग बात करेंगे, eligibility criteria of statutory auditors, और इसके बारे में अपेंडिक्स वन और अपेंडिक्स टू में जो है वो आ, मतलब डिटेलिंग दी गई है। इसके बारे में जो भी अपेंडिक्स वन और अपेंडिक्स टू उसमें डिटेलिंग दी गई है। तो आ, मतलब मैं दिखा भी दे रहा हूँ, ये आ, ये चीज़ें जो है ना, आ, एक बार मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखो अपेंडिक्स वन और अपेंडिक्स टू मैंने उठा लिया है यहाँ पे। तो जो कुछ भी चीज़ें देखो, ये अपेंडिक्स टू है ना, ये अपेंडिक्स वन ये था, ये है। तो इसमें जो भी चीज़ें हैं ना, ये जो भी चीज़ें दी गई हैं ना, मैं सब कुछ आपको बताने जा रहा हूँ एक एक करके। बस वीडियो पॉज करके एक बार इसको पढ़ लेना, जिससे कि चीज़ें आप लोगों को आसानी से समझ में आ जाएंगी। जो कुछ भी लिखा हुआ है इसको मैं एलिबरेट कर रहा हूँ, बोलचाल की भाषा में समझा रहा हूँ, आप लोगों को समझ में आएगा, ठीक है ना। एक बार खुद से पढ़ लेंगे तो मतलब होगा, आपको समझ में आ जाएगा। और जो चीज़ें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है उसे ही मैं यहाँ पे पढ़ा रहा हूँ, सारी चीज़ें नहीं उठा के लाया हूँ। जो चीज़ें एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जरूरी हैं इस सर्कुलर से उसी को मैं आप लोगों को पढ़ा रहा हूँ, ठीक है ना। तो देखो जो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के एसेट साइज पर डिपेंड कर रहा है। In case of uh, appointment of the fresh statutory auditors, the bank shall select the list, uh, select from the list approved by the NABARD the audit firm fulfilling the requirement under these guidelines as uh, enumerated in appendix one, ठीक है ना। वही चीज़ें अपेंडिक्स वन और अपेंडिक्स टू में इसके बारे में जिक्र किया गया है। और जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है वो प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के एसेट साइज पर डिपेंड कर रहा है। Asset size of state cooperative bank and central cooperative bank as on the thirty first of March of previous financial year, ठीक है ना। ये जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है ये प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर के एसेट साइज पर डिपेंड कर रहा है। थोड़ा सा और एलिबोरेट कर रहा हूँ मैं। जिस भी पर्टिकुलर फाइनेंशियल ईयर के लिए स्टेटूटरी ऑडिटर्स का अपॉइंटमेंट करना होगा उसके प्रीवियस फाइनेंशियल ईयर में 31 मार्च तक जो भी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स का एसेट साइज होगा उसके हिसाब से इसका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया वो वेरी कर रहा है। पहला जो पहला जो साइज है वो उन सभी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए है जिनका की एसेट साइज 15,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा है। दूसरा वो है जिनका एसेट साइज उन सभी बैंक्स यानी कि स्टेट कोऑपरेटिव बैंक और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक जिनका एसेट साइज 1000 करोड़ रुपए से ज़्यादा है और 15,000 करोड़ रुपए तक है, 15,000 करोड़ से ज़्यादा नहीं है, 15,000 करोड़ तक है। और तीसरा जो एसेट साइज है, जो तीसरा क्राइटेरिया है वो उन सभी स्टेट और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए है जिनका एसेट साइज 1000 करोड़ रुपए तक ही है, ठीक है ना। अब हम बात करते हैं पहले का। देखो पहला क्या है कि वे सभी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक और या फिर सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक जिनका एसेट साइज 15,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा है उनमें क्या होगा, उनके लिए क्या है। देखो उनके लिए ये लिखा गया है, ये सारे के सारे चीज़ें हैं ना, ये सारी चीज़ें पढ़ने जा रहा हूँ, ध्यान से पढ़ना, ठीक है। वे सभी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक या फिर सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक जिनका एसेट साइज 15,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा है उनमें minimum number of full time partners associated with the firm for a period of at least three years. उन सभी स्टेट कोऑपरेटिव बैंक या सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक में जिनका की एसेट साइज 15,000 करोड़ रुपए से ज़्यादा है उन में जो आ, उनके लिए जो होगा वो minimum number of full time partners associated with the firm for at least a period of three years, मतलब कि उनके लिए जो स्टेटूटरी ऑडिटर्स का अपॉइंटमेंट होगा उसका उस जो फर्म होगी उसमें minimum number of full time partners की जो संख्या होगी वो जो कि एटलीस्ट तीन साल तक फर्म के साथ में जुड़े हुए हैं उसकी संख्या पाँच होगी, जिसका एसेट साइज पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए होगा, जिसका एक हज़ार से पंद्रह हज़ार के बीच में होगा उसमें इनकी संख्या तीन होगी, और जिसका एक हज़ार तक होगा उसमें इनकी संख्या दो होगी। ये बात किसकी हो रही है? स्टेटूटरी ऑडिटर फर्म की। और in out of total FTPs यानी कि out of in total full time members में से इसमें क्या बोला गया, out of total FTPs, out of total FTPs minimum number of fellow chartered accountant FCA partners associated with the firm for at least period of for a period of at least three years, मतलब कि ये जो फुल टाइम पार्टनर्स होंगे इसमें से जो minimum number of fellow chartered accountant की संख्या होगी जो कि उस फर्म के साथ में एसोसिएटेड होंगे कम से कम तीन साल के लिए, वो चार होगी। किसके लिए? पंद्रह हजार करोड़ रुपए के एबव के ऊपर वाली के लिए।
एक हज़ार और पंद्रह हज़ार करोड़ तक के लिए जो बीच में है उनके लिए ये दो होगी, और अप टू एक एक हज़ार करोड़ की जो एसेट साइज वाली है उनके लिए एक होगी, ठीक है ना। Minimum number of F T Ps paid C As with C I S A, I S A, D I S A qualifications, ये पंद्रह हज़ार तक, पंद्रह हज़ार से ऊपर एसेट साइज वाली स्टेट कोऑपरेटिव और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स के लिए इनकी संख्या दो होगी, पंद्रह हज़ार तक और एक हज़ार से ज़्यादा के लिए इनकी संख्या एक होगी, और अप टू वन थाउजेंड यानी कि एक हज़ार करोड़ रुपए तक की एसेट साइज वाली जो state and central cooperative bank होंगी उनके लिए ये संख्या एक रह सकती है। इसमें है स्टार बनाया गया है ना, मतलब कि एक रह सकती है, ठीक है ना। Minimum number of years of audit experience of the firm, यानी कि जो स्टेटूटरी ऑडिट करेगी उस फर्म का मिनिमम कितने साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए वो भी इसमें बताया गया है। यहाँ से भी क्वेश्चन बनेगा, सारे के सारे पॉइंट से क्वेश्चन बनेंगे। वीडियो पॉज करके एक बार खुद से पढ़िएगा तो और ज़्यादा समझ में आ जाएगा, ठीक है ना। जो भी फर्म स्टेटूटरी ऑडिट करेगी उसका मिनिमम कितने साल का ऑडिट एक्सपीरियंस होना चाहिए, तो जो फर्म पंद्रह हजार करोड़ रुपए से ऊपर की स्टेट कोऑपरेटिव बैंक और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक ऑडिट करेंगी उनका एक्सपीरियंस आठ साल का होना चाहिए। जो एक हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार तक की वाली state cooperative bank and central cooperative bank audit करेंगे उनका एक्सपीरियंस चार साल का, और जो एक हज़ार करोड़ से नीचे तक वाली यानी कि एक हज़ार करोड़ रुपए तक वाली एसेट साइज वाली state cooperative bank and central cooperative bank audit करेंगी उनका एक्सपीरियंस एक साल तक का प्रेफरेबली होना चाहिए, मतलब एक साल तक का होना चाहिए तो उनको प्रेफर करेंगे, नहीं होगा तब भी चलेगा, यहाँ पे लिखा गया है, ठीक है ना। और इसमें क्या बोला गया है, out of minimum number of years, out of minimum number of years of statutory audit experience in state and central cooperative bank, मतलब कि ये तो टोटल एक्सपीरियंस की बात हो गई, और इस टोटल एक्सपीरियंस में से इन फर्मों के पास में कम से कम कितने साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए स्टेट और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स का ऑडिट करने का, ठीक है, ये भी बोला गया है। ये टोटल एक्सपीरियंस की बात हुई है, ये बात हुई है कि minimum number of years of experience in of statutory audit of state and central cooperative bank, यानी कि स्टेट और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक्स के ऑडिट का कितना एक्सपीरियंस होना चाहिए। तो पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए तक की आ, से पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए से ऊपर ऊपर की जो भी बैंकें होंगी state cooperative bank and central cooperative bank, उनके ऑडिट करने का एक्सपीरियंस जो है दो साल का होना चाहिए, एक हज़ार से पंद्रह हज़ार तक के लिए एक साल का, और एक हज़ार से नीचे के लिए एक साल तक का होना चाहिए, नहीं भी होगा तब भी चलेगा, ठीक है ना। Minimum number of professional staffs staff यानी कि जो भी फर्म ये स्टेटूटरी ऑडिट कंडक्ट करेंगी उनमें कितना प्रोफेशनल स्टाफ होना चाहिए मिनिमम, वो उसका भी मतलब बताया गया और ये मिनिमम बताया गया है, ठीक है ना। तो वे सभी स्टेटूटरी ऑडिट करने वाली फर्म जो कि पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए से ऊपर के state cooperative bank and central cooperative bank का ऑडिट करेंगी उनमें minimum number of professional staff की संख्या चार होगी। एक हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार करोड़ तक का ऑडिट करने वाले फर्म की फर्म में मिनिमम प्रोफेशनल स्टाफ की संख्या चार होगी, एक पंद्रह हज़ार तक में आठ होगी, इसमें चार होगी, और अप टू वन थाउजेंड यानी कि एक हज़ार करोड़ तक की एसेट साइज वाले state and central cooperative banks की ऑडिट करने वाली स्टेचुरी ऑडिट फर्म में मिनिमम प्रोफेशनल स्टाफ की संख्या दो होगी, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। ये इस वीडियो को एक बार पीछे करके फिर से देख लेना, ये चीज़ें अगर थोड़ा बहुत कम समझ में आई होंगी तब भी वीडियो पीछे करके सुनना, सारी चीज़ें समझ में आ जाएंगी। ये जो भी है, जो भी स्टेचुटरी ऑडिट ऑडिटर का अपॉइंटमेंट होगा वो एसेट साइज पे डिपेंड करेगा। तीन पार्ट में एसेट साइज को डिवाइड किया गया है, पंद्रह हज़ार से ऊपर, पंद्रह हज़ार करोड़ से ऊपर, एक हज़ार करोड़ से लेके पंद्रह हज़ार करोड़ तक और एक हज़ार करोड़ तक, ये एसेट साइज है। और इसमें ये डिफरेंट डिफरेंट क्राइटेरियाज हैं, ठीक है ना। तो इन सबको याद कर लेना, यहाँ सबसे क्वेश्चन बनेंगे, ठीक। तो ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया के बारे में हम लोगों ने पढ़ लिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं हम लोग, तो अगर अब हम लोग आगे बढ़ते हैं तो देखो प्रोसीजर ऑफ एसे वगैरह दिया गया है, इसको भी एक बार मतलब आप लोग पढ़ लीजिएगा, इसको भी आप लोगों को वीडियो पॉज करके एक बार आप लोगों को ये चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। ध्यान से आप लोग इन सारी चीज़ों को पढ़िएगा। और अगर आप लोग ये वीडियो यूट्यूब पर देख रहे हो तो आप आरबीआई का सर्कुलर जाके उठा के वो पीडीएफ मिल जाएगी, वहाँ पे आप लोग पढ़ लीजिएगा। और अगर ऐप पर देख रहे हो तो इस वीडियो के साथ साथ में मैंने इसकी पीडीएफ भी अटैच कर दिया है, वहाँ से एक बार आप लोग पढ़ लेना, चीज़ें और ज़्यादा क्लियर हो जाएंगी, ठीक है ना। अब देखो जो कुछ एक पॉइंट्स और दिए गए हैं, इसको भी थोड़ा सा हम लोग जिक्र करते हैं। देखो जो बैंक बोर्ड होगा वो ऑडिट कमेटी ऑफ बोर्ड, जो भी बैंक बोर्ड होगा, ठीक है ना, जो भी बैंक बोर्ड होगा या ऑडिट कमेटी ऑफ बोर्ड होगा रहेगा, वो ऑडिटर्स की इंडिपेंडेंस को भी चेक करेगा, ठीक है, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट चेक करेगा, उसे एसेस करेगा, मॉनिटर करेगा। अगर कोई कंसर्न पाया जा रहा है, अगर कोई कंसर्न पाया जा रहा है तो इसे बोर्ड या एसीबी द्वारा नाबार्ड को रिपोर्ट करना होगा, ठीक है, इसे बोर्ड या एसीबी द्वारा नाबार्ड को रिपोर्ट करना होगा, ये अगला पॉइंट है, ठीक है। ये सारी चीजें आप लोगों को पढ़ना है इसमें। ये पिछली स्लाइड थी, इसको मैंने यहाँ पे इसलिए मतलब होल्ड कर रखा था कि एक बार इसको आप लोग पढ़ लेना, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें पढ़ लेना, ये एक बार वीडियो पॉज करके आप लोग पढ़ोगे तब थोड़ा सा और ज़्यादा समझ में आएगा। इसको भी आप लोग देखो, इसको भी आप लोगों को पढ़ना ही है, ये भी आप लोगों को पढ़ना ही है। वीडियो पॉज करना, एक बार आप लोग पढ़ लेना, ठीक है। इसको आप लोग एक बार थोड़ा मतलब पढ़ लेंगे तो चीज़ें आप लोगों को समझ में आ जाएंगी, ठीक है। Board ACB of the bank shall monitor the monitor and assess the independence of auditor and conflict of interest if any in terms of relevant statutory and regulatory provisions, standard and best practices concerned if any raised by the board and ACB shall be reported to NABARD। ठीक है, वही चीज़ें यहाँ पे कहा गया है कि जो भी बैंक बोर्ड होगा या फिर ऑडिट कमेटी ऑफ बोर्ड रहेगा वो ऑडिटर्स की इंडिपेंडेंस को चेक करेगा, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट को चेक करेगा, उसे असेस करेगा, उसको मॉनिटर करेगा। और अगर कोई भी कंसर्न, कोई कंसर्न अगर पाया जाता है तो आ, आ, मतलब इसे तुरंत बोर्ड या एसीबी द्वारा नाबार्ड को रिपोर्ट कर दिया जाएगा। और ये भी बोला गया है कि जो बैंक का कॉन्करेंट ऑडिट ऑडिटर होगा उसे सेम बैंक के स्टेटुटरी ऑडिटर्स के अपॉइंटमेंट के लिए कंसिडर नहीं किया जाएगा, ठीक है ना। उसे सेम बैंक के स्टेटुटरी ऑडिटर्स के लिए कंसिडर नहीं किया जाएगा, ठीक है ना। सारे के सारे पॉइंट जो भी यहाँ पे लिखे गए हैं एक एक करके मैं सब बता रहा हूँ, इसको एक बार वीडियो पॉज करके पढ़ लेना, या तो फिर मुझे ध्यान से सुनते हुए चलो, तब ज़्यादा समझ में आएंगे चीज़ें। थोड़ा सा लंबी हो रही हैं, थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड हो रही हैं, लेकिन मज़ा आप लोगों को आ रहा है और बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये, ठीक है ना। ठीक है, जिसमें क्या बोला गया है कि बैंक का जो भी कॉन्करेंट ऑडिटर होगा उसे सेम बैंक के स्टेटुटरी ऑडिटर्स के अपॉइंटमेंट के लिए कंसीडर नहीं किया जाएगा, ठीक है। एक ऑडिट असाइनमेंट कंप्लीट होने के बाद दूसरा ऑडिट असाइन करने के बीच में कम से कम एक साल का गैप होना चाहिए, minimum a year of gap, ये भी लिखा गया है ना, तो ये चीज़ भी आप लोग ध्यान रखना। कॉन्करेंट ऑडिट का यहाँ पर बात हो रहा है, कॉन्करेंट ऑडिट क्या होता है थोड़ा सा इसके बारे में भी जान लेते हैं, ठीक है। थोड़ा सा और ये यहाँ पर देखो ना, कॉन्करेंट ऑडिटर्स की बात हुई तो थोड़ा सा इसके बारे में हम लोग जान लेते हैं। Concurrent audit basically regular basis पर फाइनेंशियल ट्रांजैक्शंस का जो टाइमली और सिस्टमेटिक ऑडिट होता रहता है, authenticity, compliance and procedure and guidelines और एक्यूरेसी को इंश्योर करने के लिए uh, उससे जो है हम लोग कॉन्करेंट ऑडिट बोलते हैं, ठीक है ना। देखो और आगे क्या बोला गया है, स्टेटुटरी ऑडिटर्स के द्वारा स्टेटुटरी ऑडिटर्स के द्वारा अपॉइंटिंग बैंक के अंदर किए गए किसी भी नॉन ऑडिट वर्क के बीच कम से कम एक साल का गैप होना चाहिए अपॉइंटमेंट से पहले और स्टेटुटरी ऑडिटर्स का टेन्योर खत्म होने के बाद, ठीक है ना। और स्टेटुटरी ऑडिटर्स का आ, मतलब टेन्योर खत्म होने के बाद कम से कम एक साल का गैप इसमें होना चाहिए, ये भी चीज़ें इसमें बोली गई हैं, ठीक है ना। ये क्या बोल दिया गया आपको समझ में नहीं आया होगा, ये चीज़ें क्या बोल दिया गया। देखो इसमें लिखा गया ना, the time gap between any non audit work, मतलब पढ़ लेना इस पॉइंट को आप, जो भी लिखा गया मैं एलोबरेट कर रहा हूँ, इसको आप लोग पढ़ लेना। और ये जो चीज़ें मैंने बोला इसमें ये क्या बोल दिया गया नहीं समझ में आया होगा, मुझे पता है, और और एलोबरेट करता हूँ और आसान बोलचाल की भाषा में मैं आ, समझाने की कोशिश करता हूँ, ठीक है ना। जैसे मानो कि कोई ऑडिट फर्म है और उसने किसी बैंक को कोई नॉन ऑडिट सर्विस जो है वो प्रोवाइड किया हुआ है, कोई फर्म है उसने किसी बैंक को नॉन ऑडिट सर्विस प्रोवाइड किया हुआ है, तो इस फर्म द्वारा बैंक को नॉन ऑडिट सर्विस प्रोवाइड करने के बाद कम से कम एक साल तक बैंक में स्टेटुटरी ऑडिटर्स के रूप में काम करने की परमिशन नहीं होगी, एज ए स्टेटुटरी ऑडिटर्स के रूप में अपॉइंट इसे नहीं किया जा सकेगा। और अगर किसी फर्म को और अगर किसी फर्म को बैंक का स्टेटुटरी ऑडिट ऑडिटर अपॉइंट कर दिया गया है और उसका टेन्योर भी खत्म हो गया है, तो टेन्योर खत्म होने के कम से कम एक साल तक इस फर्म को कोई नॉन ऑडिट सर्विस नहीं ली जाएगी इससे, ठीक है। अब आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा जो ये वाला पॉइंट है, जो ये वाला पॉइंट है, ये चीज़ें आप लोगों को समझ में आ गई होंगी, ठीक है ना।
और क्या बोला गया है इसे भी ध्यान से सुनो। देखो इसके साथ साथ में ये भी कहा गया है कि स्टेटुटरी ऑडिटर्स के टेन्योर के दौरान बैंक बोर्ड या एसीबी के डिसीजन के आधार पर स्टेटुटरी ऑडिटर्स अपॉइंटिंग बैंक को नॉन ऑडिट सर्विसेज भी प्रोवाइड कर सकता है और ये सर्विसेज वही होंगी जिसमें कोई कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट नहीं होगा। और एक पूरी की पूरी लिस्ट दी गई है कि कौन कौन सा वर्क नॉन ऑडिट वर्क के रूप में कंसीडर किया जाएगा, ठीक है ना। कौन कौन सा वर्क जो है वो नॉन ऑडिट वर्क के रूप में कंसीडर किया जाएगा। पहला है tax audit, tax representation and advice on taxation, इसको जो है नॉन ऑडिट वर्क के रूप में कंसीडर किया जाएगा। दूसरा है audit of interim financial statement, तीसरा है issuance of certificate that are required to be made by the statutory auditors in compliance with statutory and regulation requirement, ठीक है। और चौथा है रिपोर्टिंग ऑन फाइनेंशियल स्टेटमेंट, ठीक है ना। तो ये चार के चार वो मतलब ऐसे वर्क दिए गए हैं जिसको कि नॉन ऑडिट वर्क के रूप में कंसीडर किया जाएगा, ठीक है ना। तो ये चीज़ें हो गई इंडिपेंडेंस ऑफ ऑडिटर्स के बारे में, ठीक है। ये चीज़ें आपको आ, समझ में आ गई होंगी, ऐसी मैं उम्मीद कर रहा हूँ, ठीक है। पिछली जो भी ये भी स्लाइड्स है ना, इसको भी एक एक बार मतलब करके आप लोग इस सारी चीज़ों को देखते रहिएगा, पढ़ जरूर लीजिएगा इसको, तब थोड़ा सा चीज़ें आपको जाके और ज़्यादा समझ में आ जाएंगी, ठीक है। अब अगर हम लोग जिक्र करें तो अब हम लोग जिक्र करेंगे स्टेट्यूटरी ऑडिटर्स के परफॉर्मेंस रिव्यू की और टेन्योर एंड रोटेशन की। Review of performance of statutory auditors, tenure and rotation of statutory auditors, इसके बारे में भी हम लोग थोड़ा सा जिक्र करते हैं। वीडियो पॉज करो, ये दोनों पॉइंट्स को पढ़ो, वीडियो पॉज करो, इन दोनों पॉइंट्स को भी पढ़ो, जो कुछ भी लिखा गया है इसको मैं समझा रहा हूँ, समझने की कोशिश करो, ठीक है ना। तो बैंक बोर्ड या एसीबी, ठीक है ना, बैंक बोर्ड या एसीबी ऑडिटर्स के परफॉर्मेंस को एनुअली रिव्यू करेगा, एनुअली रिव्यू करेगा और स्टेटुटरी ऑडिटर्स के काम में अगर कोई लापरवाही पाई जाती है, अगर कोई नेग्लिजेंस पाया जाता है, अगर कोई चूक मिलती है, तो बैंक बोर्ड या एसीबी अपने अप्रूवल के साथ ऑडिट खत्म होने के दो महीने के भीतर नाबार्ड को रिपोर्ट करेगा, नाबार्ड को बताएगा। ये पॉइंट भी याद रखना, विद इन टू मंथ, ये पॉइंट भी याद रखना, within within two month question यहाँ से बनेंगे। मुरारी बापू की कथा नहीं सुन चलनी चाहिए, ध्यान से सुनो। मैं अगर अपना गला फाड़ रहा हूं तो ध्यान से सुनो इसको, ठीक है ना, तभी चीजें समझ में आएंगी और भर भर के क्वेश्चन यहाँ से बनेगा, ठीक है। नाबार्ड को बताएगा, ठीक है। अगर कुछ भी फॉल्ट वगैरह होता है, कोई चूक होती है, कोई नेग्लिजेंस पाया जाता है, तो ऑडिट खत्म होने के दो महीने के भीतर, ये टू मंथ भी आप लोग याद रखना, ठीक है ना, दो महीने के भीतर नाबार्ड को रिपोर्ट करेगा, नाबार्ड को बताएगा और फिर इस फ्रेमवर्क के हिसाब से जो भी वायलेशंस हुआ है आ, उसके लिए स्टेटूटरी ऑडिटर्स के साथ जो है नाबार्ड अपना डील करेगा, वो चीज़ इसमें दिया गया है। ये अगला पॉइंट है, ठीक है ना, उस हिसाब से डील करेगा। अब टेन्योर की बात हम लोग कर लेते हैं। ये बात हो गई परफॉर्मेंस रिव्यू कैसे होगा। अब बात हम लोग कर लेते हैं टेन्योर की, ठीक है ना। और ये भी इंपॉर्टेंट है, टेन्योर वाला पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, ध्यान से सुनना, क्वेश्चन यहाँ से भी बनेगा। स्टेटूटरी ऑडिटर्स को एक बार में केवल एक साल के लिए ही अपॉइंट किया जा सकता है, ठीक है ना। एक बार में केवल एक साल के लिए ही अपॉइंट किया जाता है। दोनों पॉइंट पढ़ लेना तब और ज़्यादा समझ में आएगा। मैं बोल रहा हूँ वीडियो पॉज करके इसको पढ़ लेना तब समझ में आएगा, ठीक है। जो भी चीज़ें लिखी गई वही मैं बता रहा हूँ, तभी समझ में आएगा। ध्यान से घुसे, ध्यान से पढ़ना तभी दिमाग में घुसेगा। और मैं दो दो तीन तीन चार चार बार इसी लिए बोल रहा हूँ कि वीडियो क्लास में ही आपको मैं याद करा दूँ, ठीक है। स्टेटूटरी ऑडिटर्स को एक बार में केवल एक साल के लिए ही अपॉइंट किया जा सकता है और अगर सेम ही ऑडिट ऑडिट फर्म को फिर से एज ए स्टेटूटरी ऑडिटर्स के रूप में रीअपॉइंट करना है तो भी ये एनुअल बेसिस पर ही होगा और अगले दो साल तक रीअपॉइंट किया जा सकता है। यानी कि टोटल लगातार तीन साल तक कोई firm as a statutory auditors के रूप में काम कर सकती है, ठीक है ना। कोई फर्म जो है वो टोटल लगातार तीन साल तक जो है काम कर सकती है। ये चीज़ आप लोग ध्यान से सुनना, समझना इसको, ठीक है ना। एनुअल बेसिस पर ही रीअपॉइंटमेंट होगा, ऐसा नहीं है कि एक ही बार में दो साल के लिए रीअपॉइंट कर दिया जाएगा, नहीं। एक टेन्योर के दौरान यानी कि तीन सालों के दौरान प्रीमेच्योर रिमूवल भी अलाउ है, बशर्ते इसके लिए आरबीआई से प्रायर अप्रूवल लेना होगा, ठीक है ना। प्रीमेच्योर रिमूवल भी अलाउ है। अगर काम, अगर ऐसा लगता है कि जो है काम सही से नहीं कर रही है ऑडिट फर्म जो है, तो उसका प्रीमेच्योर अप्रूवल भी अलाउ इसमें किया गया है, ठीक है ना। उस कंडीशन में प्रीमेच्योर अप्रूवल भी अलाउ किया गया है, बस उसके लिए शर्त यही है कि आरबीआई से प्रायर अप्रूवल ले, लेना होगा। प्रीमेच्योर रिमूवल के लिए बैंक बोर्ड या फिर एसीबी अपने अप्रूवल के साथ में आरबीआई को प्रायर प्रायर अप्रूवल फॉरवर्ड करेगी। इसके बाद आरबीआई से अप्रूवल मिलने के बाद ही स्टेटूटरी ऑडिटर्स को हटाया जा सकेगा। अगला पॉइंट जो है इसको समझो। अगले पॉइंट में देखो क्या बोला गया है, कोई भी स्टेटूटरी ऑडिटर्स या फिर ऑडिट फर्म अपना एक फुल टेन्योर यानी कि तीन साल का, कोई भी स्टेटूटरी ऑडिटर्स या ऑडिट फर्म अपना एक फुल टेन्योर तीन साल का पूरा करता है या पार्ट टेन्योर पूरा करता है, पार्ट टेन्योर यानी कि एक साल या दो साल का, ठीक है ना। पार्ट टेन्योर पार्ट टेन्योर यानी कि देखो, पार्ट टेन्योर यानी कि एक साल या दो साल का, समझने की कोशिश करना, ध्यान से सुनो, आंख कान नाक गला सब कुछ खोल लो, ठीक है। अगर कोई स्टेटूटरी ऑडिटर्स या ऑडिट फर्म अपना एक फुल टेन्योर तीन साल का पूरा करता है या फिर पार्ट टेन्योर पूरा करता है एक या दो साल का, तो इसके तुरंत बाद अगले छः सालों तक वह सेम बैंक में अपॉइंटमेंट या रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल नहीं होगा एज ए स्टेटूटरी ऑडिटर, ठीक है ना।
अगले छः साल का भी जिक्र यहाँ पे किया गया है, उसके अपॉइंटमेंट और रीअपॉइंटमेंट के लिए एलिजिबल नहीं होगा, ठीक है ना। अब ये मानो कि यदि स्टेट्यूटरी ऑडिटर या फिर कोई ऑडिट फर्म अपना पार्ट टेन्योर यानी कि केवल एक साल या फिर केवल दो साल का ही पूरा किया है और इसके बाद उसे रिमेनिंग टेन्योर के लिए रीअपॉइंट नहीं किया गया, तो इस केस में भी उसे अगले छः साल तक उसी सेम बैंक में रीअपॉइंटमेंट के लिए कंसीडर नहीं किया जाएगा, उसी सेम बैंक में एज ए स्टेट्यूटरी ऑडिटर के रूप में अपॉइंट रीअपॉइंटमेंट के लिए वो एलिजिबल नहीं होगा। हालांकि ये फर्म जो है इस दौरान अन्य बैंकों को स्टेट्यूटरी ऑडिट की सर्विसेज दे सकते हैं, इतना आप लोगों को क्लियर हो गया होगा, ठीक है ना। However audit firm can continue to undertake statutory audit of other bank, यानी कि ये जो होंगे ये दूसरे बैंकों को ऑडिट फर्म दे ऑडिट की सर्विसेज दे सकते हैं, ठीक है। ये छः साल याद रख लेना आप लोग, पार्ट टेन्योर याद कर लेना, six year after completion of part tenure, ये सब कुछ याद कर लेना, यहाँ से सब कुछ क्वेश्चंस बनेगा। ये दो साल वाला भी टाइम लिमिट याद कर लेना, सब कुछ कर लेना। और इस पर सब पे मैं क्वेश्चन भी बना रहा हूँ, इस पर सब पे भी मैं आपको क्वेश्चन भी आप लोगों को बहुत जल्दी देखने को मिलेगा, ठीक है ना। आगे अगर हम लोग बढ़ते हैं तो आगे जो जिक्र हुआ है वो हुआ है number of number of state cooperative bank and central cooperative bank and audit firm can audit, मतलब कि एक ऑडिट फर्म कितने स्टेट कोऑपरेटिव बैंक या फिर सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक का ऑडिट कर सकती है, इसके बारे में यहाँ पे जिक्र किया गया है। वीडियो पॉज करो, सारे के सारे पॉइंट्स पढ़ो, जो भी पॉइंट्स दिए गए हैं इसको मैं एलिबरेट कर रहा हूँ, इसको मैं और आसान कर रहा हूँ, आप लोग इसको समझने की कोशिश करना। लेकिन इन सब चीज़ों को सुनने समझने से पहले इसको एक बार पढ़ जरूर लेना, खुद से खुद से पढ़ लोगे तो जल्दी याद हो जाएगा, ठीक है ना, खुद से पढ़ लोगे तो जल्दी याद हो जाएगा, ठीक है। देखो क्या बोला गया है, तो कोई भी ऑडिट फर्म एक साथ एक साल के अंदर पांच state and central cooperative banks का ही स्टेट्यूटरी ऑडिट कर सकता है, लेकिन एक कंडीशन ये है कि इस दौरान पांच बैंकों में से एक से ज्यादा स्टेट कोऑपरेटिव बैंक्स नहीं होगी। An audit firm can concurrently take up statutory audit of a maximum five banks including not more than one state cooperative banks in a year, ठीक है। तो ये जो जो लाइन लिखी गई है इसी को मैं हिंदी में बता रहा हूँ। फाइव बैंक याद कर लेना, ये ये जो including not more than one state cooperative bank in a year, इसको भी याद कर लेना। ध्यान से सुनते हुए चलना, यहाँ सबसे क्वेश्चंस बनेगा, इनसे सबसे क्वेश्चंस बनेगा। मैं फिर से इस लाइन को रिपीट कर रहा हूँ, मैं बोल रहा हूँ कि अगर अभी तक आप लोगों ने वीडियो पॉज करके इन सारे पॉइंट्स को नहीं पढ़ा है तो पढ़ लो, तभी मजा आएगी, तभी आपको ज़्यादा समझ में आएगा। एक बार इसको पढ़ो फटाफट, ठीक है ना। क्या बोला गया है इसमें कि कोई भी ऑडिट फर्म एक साथ एक साल के अंदर, एक साथ एक साल के अंदर पांच बैंक, एक साथ एक साल के अंदर पांच बैंक। अब यहाँ पे पांच बैंक बोला गया है, यानी कि पांच state and central cooperative bank. मैंने पहले ही बताया था कि जब जब मैं बैंक बोलूंगा आपको स्टेट और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक दिमाग में आना चाहिए। तो कोई भी ऑडिट फर्म एक साथ एक साल के अंदर, इन ए ईयर भी लिखा गया है, ये भी ध्यान रखना, ठीक है ना। कोई भी ऑडिट फर्म एक साथ एक साल के अंदर पांच बैंकों से, यानी कि पांच बैंक से ज्यादा, यानी कि पांच state cooperative bank and central cooperative banks का से ज्यादा का स्टेटुटरी ऑडिट नहीं कर सकता। लेकिन एक कंडीशन ये है कि इस दौरान इस पांच बैंकों में से एक से ज्यादा स्टेट कोऑपरेटिव बैंक नहीं होनी चाहिए, ठीक है ना। ध्यान रखो, फिर से मैं एलिबरेट कर रहा हूं। देखो, अगर मान लो कि पांच बैंकों को ऑडिट करना है, अगर मान लो कि कोई ऑडिट फर्म है जो कि एक साथ पांच बैंकों का स्टेचुरी ऑडिट कर रही है, तो इन पांच बैंकों में से केवल और केवल एक ही स्टेट कोऑपरेटिव बैंक होगा, बाकी चार के चार सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक होंगे। ये चीज इसमें कहा गया है, एक ही स्टेट कोऑपरेटिव बैंक का ऑडिट होगा, बाकी चार के चार जो central state central cooperative banks होंगे। इस चीज को ध्यान से आप लोग समझना, क्लियर कर लेना यहीं पे, ठीक है ना। और ये जो पांच बैंकों वाली लिमिट है, अगले पॉइंट पे मैं बढ़ रहा हूँ, अगले पॉइंट पे मैं बढ़ रहा हूं। और ये जो पांच बैंकों वाली लिमिट है ये आरबीआई के द्वारा 27 अप्रैल 2021, आरबीआई के द्वारा 27 अप्रैल 2021, आरबीआई के द्वारा 27 अप्रैल 2021 को कॉमर्शियल बैंकों में स्टेटुटरी सेंट्रल ऑडिटर्स के जो भी अपॉइंटमेंट एंड जो भी अपॉइंटमेंट से के लिए गाइडलाइंस जारी की गई थी, उसमें जो 20 एंटिटीज है ना, ये जो 20 एंटिटीज वाली लिमिट है, जो 20 एंटिटीज वाली लिमिट है, उसके अलावा ये पांच बैंकों की लिमिट और बढ़ा दी गई है, ठीक है ना। और क्लेरिफाई करता हूं एक बार और मैं बोलता हूं, ध्यान से सुनो। ये जो पांच बैंकों वाली लिमिट है ये आरबीआई के द्वारा 27 अप्रैल 2021 को कॉमर्शियल बैंकों में स्टेटुटरी सेंट्रल ऑडिटर्स के अपॉइंटमेंट की जो गाइडलाइन जारी की गई थी, जिसमें कि 20 रेगुलेटेड एंटिटीज के ऑडिट का जिक्र किया गया था, का प्रावधान था, उसके अलावा इन पांच बैंकों की लिमिट और फिर से बढ़ा दी गई है। ये इसमें बेसिकली बोला गया है, ये इसमें बेसिकली बोला गया है, ठीक है ना। एक ऑडिट फर्म एक साल के भीतर मैक्सिमम चार कॉमर्शियल बैंक, ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना, मैं बार बार बोल रहा हूं, एक ऑडिट फर्म एक साल के भीतर मैक्सिमम चार कॉमर्शियल बैंक, एक ऑडिट फर्म एक साल के भीतर मैक्सिमम चार कॉमर्शियल बैंक, जिसमें कि एक से ज्यादा पीएसबी नहीं होगी, ठीक है ना, जिसमें कि एक से ज्यादा पीएसबी नहीं होगी, या फिर एक ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से ज्यादा नहीं होगा, या फिर आरबीआई ही होगा सिर्फ, इनका ऑडिट कर सकता है, और आठ अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स का ऑडिट कर सकता है, और आठ नॉन बैंकिंग फाइनेंशियल कंपनीज का ऑडिट कर सकता है, और five state cooperative banks and central cooperative banks का ऑडिट कर सकता है, जिसमें से कि केवल और केवल एक ही स्टेट कोऑपरेटिव बैंक होगी, एक से ज्यादा स्टेट कोऑपरेटिव बैंक नहीं होगी, ठीक है ना। ये ये वाला पॉइंट कह रहा है, ठीक ना, ये ये वाला पॉइंट कह रहा है। और ये एक साल के भीतर एक ही ऑडिट फर्म के द्वारा इन सबका ऑडिट किया जा सकता है। ऐसा नहीं कि इन सबका अलग अलग ऑडिट किया जाएगा, एक साल के भीतर एक ही ऑडिट फर्म के द्वारा इन सबका ऑडिट किया जा सकता है, ये चीज़ आप लोग यहाँ पे ध्यान रखना, ठीक है ना। ट्वेंटी रेगुलेटेड एंटिटीज़ की बात की गई थी अभी, जो पुराना वाला सर्कुलर था जो आया हुआ था दो हज़ार इक्कीस में, सितंबर दो, अप्रैल दो हज़ार सत्ताईस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को, इसमें ट्वेंटी रेगुलेटेड एंटिटीज़ के ऑडिट की बात की गई थी। नए सर्कुलर में पांच बैंकों को और ऐड कर दिया गया है, यानी कि टोटल पच्चीस हो गया, टोटल पच्चीस एंटिटीज़ हो गई जिसका कि एक ऑडिट फर्म ऑडिट कर सकती है, ठीक है ना। बीस रेगुलेटेड एंटिटीज़ का जिक्र दो हज़ार इक्कीस वाले सर्कुलर में किया गया था, पांच बैंकों को अभी जो है ऐड कर दिया गया है, टोटल पच्चीस हो गया। अब इन सबको जोड़ दो, देखो पच्चीस हो रहा है कि नहीं हो रहा है। चार कॉमर्शियल बैंक हो गई, ठीक है ना, इसके बाद में आठ अर्बन कोऑपरेटिव बैंक्स हो गई तो आठ चार बारह हो गया, आठ एन बी एफ सी हो गई, बारह आठ बीस हो गया, और पांच state and central cooperative bank हो गया तो बीस पाँच पच्चीस हो गया। तो देखो आप लोग टोटल पच्चीस हो गया ना, तो ये चीज़ क्रॉस वेरीफाई भी ऐसे कर लिया करो, ये पच्चीस का पच्चीस हो गया, ठीक है ना। यहाँ पर आ, बात की गई थी कि four commercial bank including not more than one P S B, मतलब कि एक पीएसबी से ज़्यादा नहीं होंगे फोर कॉमर्शियल बैंक में। ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस की बात की गई थी, या फिर one all India financial institutions, यानी कि केवल और केवल एक ही ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस होगा। ऑल इंडिया फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस का मतलब नाबार्ड, सिडबी, नेफिड, एनएचबी, एग्जिम बैंक और आरबीआई होगा, ठीक है। तो ये चीज़ भी आप लोग पढ़ लेना, आप लोग ना वीडियो पॉज करके ध्यान से एक बार पढ़ना, चीज़ें समझ में और ज़्यादा आएंगी, ठीक है। इसके साथ साथ कोई भी ऑडिट फर्म सेम ही स्टेट में ऑपरेटिंग दोनों स्टेट और सेंट्रल कोऑपरेटिव बैंक का ऑडिट एक साथ नहीं कर सकती है, ये भी इसमें बोला गया है, ठीक। तो ये पूरा का पूरा सर्कुलर था जो आप लोगों को मैंने पढ़ाया। एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से जितनी चीज़ें ज़रूरी थी सब कुछ आपको मैंने यहाँ पे कवर किया हुआ है। इस पर्टिकुलर सर्कुलर का पीडीएफ अगर आप लोग ऐप पे देख रहे हैं तो पीडीएफ भी मैंने अटैच कर दिया, वहाँ पे पढ़ लेना। अगर यूट्यूब पे फ्री क्लासेस में देख रहे हैं तो आप लोग आरबीआई का सर्कुलर जाके वेबसाइट से देख लेना, वहाँ पे पढ़ लेना। इससे संबंधित जितने भी क्वेश्चंस बन सकते हैं वो क्वेश्चन भी मैं फ्रेम कर रहा हूँ। इस पर्टिकुलर संबंध से संबंधित सर्कुलर से संबंधित जो भी क्वेश्चंस बन सकते हैं उसको भी मैं फ्रेम कर रहा हूँ। बहुत जल्दी उसका भी वीडियो मैं आप लोगों को लेके आऊँगा। इस सर्कुलर में मैक्सिमम पॉसिबल एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें आप लोगों को मैंने पढ़ा दी हैं। क्लास कैसी लगी आपको ये आप लोग कमेंट कर कर बताओगे। अगर आप लोग यूट्यूब पर देख रहे हो तो वीडियो के नीचे कमेंट कर कर बताओगे। ऐप में देख रहे हो तो आप पर्टिकुलरली वन बाई वन मुझे मैसेज करके बताओगे कि क्लासेस कैसी लग रही हैं आप लोगों को, चीज़ें जो पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है ना, ये भी जा, जानना जरूरी है। और अगर एक बार में चीज़ें ना समझ में आए तो वीडियो को पीछे करके देख लिया करो। क्या होता है ना कि बहुत ज़्यादा डीप में हम लोग जा रहे हैं, बहुत ज़्यादा टेक्निकलिटीज़ में हम लोग घुस रहे हैं और बैंकिंग इतना आसान भी नहीं है, ठीक है ना, तो थोड़ा सा डीप में घुसना पड़ता है। तो फर्स्ट टाइम अगर आप लोग देख रहे हैं तो बहुत सारी तो टर्मिनोलॉजी ही नहीं क्लियर होंगी, हालांकि उतना डीप में जाने की जरूरत नहीं, जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू जरूरी जरूरी है वो चीज़ें मैं कवर कर रहा हूँ। लेकिन अगर एक बार में चीज़ें नहीं समझ में आती है तो वीडियो को दोबारा आप देख लिया करो, पीछे करके देख लिया करो, चीज़ें आप लोगों को समझ में आएंगी, ठीक है ना। और स्क्रीन पे जैसी ही नई कोई स्लाइड आती है उसको पॉज करके पढ़ लिया करो, उसके बाद में जो मैं एक्सप्लेनेशन देता हूँ उसको सुनोगे तो चीज़ें और ज़्यादा आप लोगों को मतलब ज़्यादा बेहतर तरीके से समझ में आएंगी। और ऐसी ही क्लासेस मैं Banking Master थ्री बैच में लगातार मैं करा रहा हूँ। अगर आप लोगों ने अभी तक बैच वगैरह परचेज नहीं किया और करना चाहते हैं, कोई जोर ज़बरदस्ती वाला हिसाब किताब भी नहीं है, अगर आप Scale 2 Scale 3 की तैयारी करना चाहते हैं और कोर्सेज वगैरह में एनरोल करना चाहते हैं जहाँ पर वीडियो क्लासेस वगैरह होती है, तो Banking Master थ्री बैच आप लोग परचेज कर सकते हैं। यूट्यूब पर अगर ये वीडियो देख रहे होंगे तो वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया, वहाँ से जाके परचेज कर सकते हैं। पेड यूजर्स हैं तो ऑलरेडी उनको ये क्लासेस मिल रही हैं। आज की क्लास यहीं पर समाप्त करेंगे। rbi circular पे बेस्ड मैं एमसीक्यूज भी तैयार कर रहा हूँ, बहुत जल्दी इन सबका एमसीक्यूज भी मैं आप लोगों को लेके, आप लोगों के लिए लेके आऊँगा, ठीक है ना। क्लास कैसी लगी आपका फीडबैक का इंतजार रहेगा। अगली क्लास में हमारी आपकी फिर से मुलाकात होती है। धन्यवाद।